हाँ जी <clears throat> गुड इवनिंग। तो सिक्योरिटी वैल्यूएशन हमारा ख़त्म हुआ रिवीजन में, और सर आज क्या चलेगा? आज चलेगा security analysis. Sir security analysis में दो ही क्वेश्चन है अगर देखा जाए तो। एक मुझे करवाना है इसमें एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज और एक करना, करवाना एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस का एक क्वेश्चन है, रन टेस्ट। ठीक है सर। और कल बिजनेस वैल्यूएशन आएगा, मतलब सर ये बड़ी मुश्किल से आधा घंटा में ख़त्म हो जाएगा कि हाँ, मुझे लगता है आधे घंटे में ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि यार क्लासेस ही दो तीन घंटे की, चार घंटे की क्लासेस है, तो फिर आधा घंटे से ज़्यादा नहीं लगना चाहिए रिवीजन में। ओके, बट यार सिक्योरिटी वैल्यूएशन में कुछ रेशो के क्वेश्चन थे, वो रेशो के क्वेश्चन मुझे यहाँ करवाना पड़ेगा। एक दो ही क्वेश्चन है पर करवाना पड़ेगा। तो सिक्योरिटी वैल्यूएशन के रेशो के क्वेश्चन और इसके अलावा सिक्योरिटी एनालिसिस, ये आज खत्म होगा। और सब यूनिक क्वेश्चन है तो अच्छे से देख लेना। ओके सर। और कल सर बिजनेस वैल्यूएशन, कल और परसों बिजनेस वैल्यूएशन, और संडे को आपको टे, का टेस्ट मैं फिर से आपसे बोला सिक्योरिटी वैल्यूएशन और सिक्योरिटी एनालिसिस और बिजनेस वैल्यूएशन, तीन चैप्टर मिलाकर संडे को टेस्ट हो जाएगा। ओके सर, तो पहले रेशो वाले क्वेश्चन करेंगे। तो वैसे तो मुझे सिक्योरिटी वैल्यूएशन में इतना टॉपिक करवाना था, एक तो रेशो के कुछ क्वेश्चन करवाना था, टी बॉन्ड फ्यूचर यहाँ नहीं होगा, टी बॉन्ड फ्यूचर क्योंकि इसमें इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट का नॉलेज चाहिए तो वही होगा, और ऐसे यील्ड कर्व भी यहाँ नहीं होगा। बाकी फॉरेक्स और एपीवी की अभी बात नहीं करेंगे, वो बाद में हो जाएगा, कैपिटल बजटिंग के साथ में जाएगा, आप कहीं ना कहीं कवर करूंगा। तो आज जो चलेगा सिक्योरिटी वैल्यूएशन के रेशियो के क्वेश्चन हो गए यहाँ, और इसके अलावा सिक्योरिटी एनालिसिस। आप सर ये कहाँ कब हो गए, कहाँ हो गए, कैसे हो गए, मैं हूं ना यार, क्यों चिंता कर रहा, सब कहीं ना कहीं मैं कवर कर लूंगा, सेट कर दूंगा, जहां जो चीज होनी चाहिए वहां होगा। तो सर रेशो के क्वेश्चन, रेशो है क्या? रेशो नहीं है आपको, पर उसके कुछ क्वेश्चन डाल दिया था इंस्टीट्यूट ने, तो वो क्वेश्चन। तो पहला सर, पहला कौन सा? पहला interest coverage ratio. Interest coverage sir वो होता क्या है? कुछ नहीं होता भाई। इंटरेस्ट को, इंटरेस्ट किसके नीचे सर? सबसे पहले ईबीआईटी लिखा जाता, उसके बाद इंटरेस्ट। तो इंटरेस्ट को कवर कौन करता सर? ईबीआईटी। और जितना इंटरेस्ट है अगर उससे ईबीआईटी ज्यादा है तो हम कहते, हम क्या कहते हैं? हम ये कहते हैं कि सर जबरदस्त कंपनी है, बहुत अच्छी कंपनी है, क्योंकि जितना इंटरेस्ट देना है उससे कई गुना ज्यादा ईबीआईटी है, कमाई खूब है। तो sir interest coverage ratio should be high. जिस कंपनी का इंटरेस्ट कवरेज रेशियो हाई है, इट मींस इंटरेस्ट छोटा सा है और ईबीआईटी ज्यादा है। तो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो का formula EBIT divided by interest. Sir ये समझाओगे क्या हो? समझाऊं, ये तो सब हो चुका है।
तो ये क्वेश्चन है 106, और वो क्या कहना चाहता है, वो कहना चाहता है यार कि हमारा ईबीआईटी है अभी 90 लाख और ये हमारा लोन है, तो क्या आप इंटरेस्ट कवरेज रेशियो निकाल सकते हो? तो इन सब का हमने क्या निकाला, इंटरेस्ट 77 आया, ईबीआईटी तो 1.169। ओके सर, कोई दिक्कत नहीं थी। अब वो ये कह रहा है कि यार मान लो हम लोन लेते हैं तो इंटरेस्ट बढ़ेगा, बोले उस लोन को हम यूज करेंगे बिजनेस में तो ईबीआईटी भी बढ़ेगा। तो बोले फिर से इंटरेस्ट कवरेज रेशियो निकालिए रिवाइज्ड और बताइए कि कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा है कि बुरा। तो हम देखेंगे ये इंप्रूव हो रहा है कि लेस कम हो रहा है, क्योंकि ईबीआईटी बढ़ रहा है, इंटरेस्ट भी बढ़ रहा है। तो वही बता रहा है कि हमने 100 लाख रुपया का लोन लिया, इंटरेस्ट देना पड़ेगा, इंटरेस्ट बढ़ गया, और इंटरेस्ट कितना परसेंट पे, 16% पे। तो सर इंटरेस्ट हमारा 77 से 93 हो गया, और बोले इसकी वजह से ईबीआईटी भी बढ़, बढ़ जाएगा कितने परसेंट से, 15% से। तो सर इंटरेस्ट कवरेज रेशियो तो यार डाउन हो गया, यस। तो भाई इस प्रपोजल को रिजेक्ट कर दीजिए, कोई फायदा नहीं है, इंटरेस्ट जिस हिसाब से बढ़ा उस हिसाब से ईबीआईटी नहीं बढ़ा है, फायदा नहीं है। बस यही था एक क्वेश्चन। एक क्वेश्चन ये था जो कि आपके सिक्योरिटी वैल्यूएशन AFM के मॉड्यूल में है, और उसमें मिलेगा आपको TYK seven page number 5.34। This is accounting valuation. अजीब सा क्वेश्चन, पढ़ना पड़ेगा कि सर हाँ जी, बिना पढ़े तो काम नहीं होने वाला, पढ़े। तो एक कैपिटल स्ट्रक्चर दिया था सन लिमिटेड का, और कैपिटल स्ट्रक्चर में इक्विटी था, प्रेफरेंस शेयर था, डिबेंचर था, रिजर्व। और सन लिमिटेड का 32 लाख दिया था, और ये क्या था एक्चुअल में, क्या दिया था ईबीआईटी। मैं मान के चल रहा हूँ कि मैं रिवीजन करवा रहा हूँ, ठीक है, मैं कॉन्सेप्ट नहीं करवा रहा सर, ईबीआईटी दिया था और टैक्स वैक्स सब माइनस करना था, और टैक्स का रेट था 35। Normal return on equity shares, मतलब यार जो सिमिलर कंपनी है उस कंपनी के इक्विटी शेयर पर लोग कितना कमा रहे हैं, 9 पॉइंट, सिमिलर कंपनी। तो सर यार हमें करना क्या है, और कुछ कुछ दिया है और लास्ट के का सीधा लास्ट में पहुंच, पहुंच रहा हूं, तो वो बोल रहा था वैल्यू पर इक्विटी शेयर निकालिए। तो सर हमें वैल्यू ऑफ इक्विटी निकालना मतलब हमें शेयर का प्राइस निकालना है, यस थियोरेटिकल प्राइस निकालना है। तो सर वो तो हमको आता है, P zero is equal to D one divided by K E minus G, ऐसे ही तो करते थे। हाँ वही तो करते थे सर। जो फ्यूचर में डिविडेंड मिलेगा उसको डिस्काउंटिंग करेंगे, वही है, पर तरीका अलग है, और ये अकाउंटिंग वाला तरीका है। अब सुनना ध्यान से वो क्या बोल रहे हैं। उनका ये कहना डिविडेंड वगैरह तो बात की बात है यार, वो छोड़ो, डिस्काउंटिंग करने के लिए रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न चाहिए। हमने कहा हाँ, तो रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न 9.6% से हम डिस्काउंटिंग कर देते हैं ना। बोले नहीं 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 नहीं, बोले 9.6% तो दूसरी कंपनी का है, तो उसी से तो डिस्काउंट है। बोले नहीं, क्योंकि आपकी कंपनी का रिस्क चेक कीजिए, अगर रिस्क है, ज्यादा रिस्क है तो बोले 9.6% में रिस्क प्रीमियम भी ऐड होगा। तो भैया रिस्क कहाँ से चेक करें? तो बोले उसके लिए हम बता रहे हैं ना। बोले इस कंपनी का वैसे तो 9.6 ही ले लेते, लेकिन चेक करो इस कंपनी का profit after tax cover fix interest and fix dividend at least 3 times. मतलब सर कवरेज रेशो बोलो सीधा सीधा, हालाँकि ये पैट कवर फिक्स इंटरेस्ट बोला वो बाद में समझेंगे, ये कवरेज रेशो। और अभी बताया कवरेज रेशो क्या होना चाहिए, हाई। बोले अगर 3 है ना तो आप ये ले लेना 9.6। और मैंने कहा अगर कम हुआ तो, तो बोले रिस्क है, और रिस्क है तो फिर आपको इसमें रिस्क प्रीमियम भी ऐड करना पड़ेगा। और सर कितना ऐड करना पड़ेगा? बोले जितना डिफरेंस आएगा कवरेज रेशो का, जितने भी टाइम्स डिफरेंस आएगा उसका 1 से मल्टीप्लाई करना, उतना परसेंटेज आपको रिस्क प्रीमियम ऐड करना पड़ेगा। तो सर सबसे पहले क्या चेक करना है, कवरेज रेशो। ओके, उसके बाद बोले capital gearing ratio use. Sir capital gearing होता क्या है पता है आपको, पर फिर भी कुछ गियर बताया था, one first gear second gear, अभी टाइम नहीं है इतना, तो मैं आपसे बोल रहा हूँ गियर। कुछ कंपनी में कैपिटल हम पब्लिक से पैसा उठाते हैं, ठीक है, कुछ ऐसी कैपिटल है जिसपे आपको फिक्स देना ही पड़ता है सर, डेट मतलब प्रेफरेंस पे मतलब फिक्स दे, देना पड़ता है सर, डेट पर फिक्स देना पड़ता है और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल फिक्स देना पड़ता है, तो ऊपर आ जाएगा फिक्स। ओके सर, कहाँ है कहाँ है कहाँ है, इधर करवाया, यस, ऊपर आ जाएगा debt plus preference share capital और नीचे आ जाएगा इक्विटी शेयर कैपिटल। मतलब सर वैसे तो फॉर्मूला क्या है, fix income bearing capital divided by fluctuating income bearing capital. पर सिंपल सी बात है, यहाँ मुझे फिक्स देना है, यहाँ मेरी अपनी कैपिटल है। तो सर अगर गियरिंग रेशो ज्यादा है मतलब रिस्क ज्यादा है, तो बोले गियरिंग रेशो कितना होना चाहिए? बोले गियरिंग रेशो 0.75 होना चाहिए या उससे कम है तो बहुत अच्छी, और अगर उससे ज्यादा है, बोले अगर उससे ज्यादा है ना साहब तो फिर आपको इस 9.6% में रिस्क प्रीमियम भी ऐड करना पड़ेगा। बोले जो भी डिफरेंस आएगा, मतलब 0.75 से ज्यादा आया तो जो भी डिफरेंस आएगा उसको क्या 1 से मल्टीप्लाई करना है? तो उनका कहना 1 से मल्टीप्लाई नहीं करना है, 2 से मल्टीप्लाई करना है। चलो तो पहले रेशो निकालें। अब रेशो में ना यार उसने कभी भी आपको इंटरेस्ट कवरेज रेशो नहीं बोला इस क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन में बोला प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ऊपर लिख लेना क्योंकि वही कवर करने वाला था, और नीचे कवर किसको करना, बोले फिक्स इंटरेस्ट को और फिक्स डिविडेंड को।
कौन कवर कर रहा है? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। कवर किसको करना? वो नीचे। अच्छा सर, तो वही मैंने किया है। सबसे पहले मैं यहाँ पहुँच जाता, मैंने प्रॉफिट आफ्टर टैक्स और नीचे लिखा इंटरेस्ट प्लस प्रेफरेंस डिविडेंड। कौन कवर कर रहा है? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। किसको कवर कर रहा है? इंटरेस्ट प्लस प्रेफरेंस डिविडेंड। लेकिन जबकि इंटरेस्ट को कवर करना है और इंटरेस्ट माइनस हो चुका है, ये तो बेकार की बात है, तो मुझे प्लस क्या करना पड़ेगा? इंटरेस्ट। हालाँकि ऊपर नौपेट लिखा होना चाहिए था, ये सब मैं कहानी बताने नहीं आया, ये वाला फॉर्मूला आपको यूज करना पड़ेगा। बोला है पैट तो पैट, बोला इंटरेस्ट ऑफ पीडी तो इंटरेस्ट ऑन पीडी। बस दिक्कत क्या है कि ऊपर क्योंकि इसमें से इंटरेस्ट माइनस हो चुका है और उसी को तो कवर करना है, तो फिर भाई आपको तो एड बैक करना पड़ेगा, और ये एड बैक कर दी। बहुत ज्यादा लॉजिक समझाने नहीं आया, इसको याद करना पड़ेगा। ओके सर, तो सर पैट कैसे पता लगेगा? ओहो, पैट तो हमको दिया ही नहीं है। तो अब फिर हमने क्या किया, हमने एक इनकम स्टेटमेंट, ईबीआईटी, ठीक है सर, ईबीआईटी दिया है, माइनस किया इंटरेस्ट, ईबीटी आ गया, टैक्स दिया तो अर्निंग आफ्टर टैक्स आ गया, पीडी भी माइनस कर दिया तो ये अर्निंग आ गया, ठीक है। तो सर अर्निंग आफ्टर टैक्स मालूम है, इंटरेस्ट मालूम है, ठीक है सर, ये हो गया। तो आया 2.16, 2.16, जबकि होना चाहिए था कितना? 3। तो डिफरेंस कितना आया? सर डिफरेंस आया 0.8। होना चाहिए था ज्यादा है कम, तो रिस्क है भाई। डिफरेंस कितना? 0.84। तो बोले जो 9.6 है ना उसमें 0.84 इंटू वन प्लस कर देना रिस्क प्रीमियम के नाम। ऐसी कौन सा रेशो निकालना? कवरेज रेशो। कवरेज रेशो नहीं, गियरिंग रेशो, वो हमने निकाला तो ये आया 0.93। ये कम होना चाहिए, कितना होना चाहिए? 0.75, ये है 0.93। यार ये भी तो रिस्क है। अगर रिस्क है तो बोले मल्टीप्लाई किससे करना? बोले 2 से मल्टीप्लाई करना। कहाँ लिखा हुआ? क्वेश्चन में लिखा हुआ। और इन सबको ऐड कर देना तो आपके लिए डिस्काउंटिंग रेट आ गया कितना? 10.8%। ओके सर, यहाँ तक कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं सर, बात खत्म हो गई 10.8%। अब हमको क्या निकालना? हमको निकालना है डिविडेंड। याद है ना फॉर्मूला? हाँ sir, D one divided by K E minus G. G का आता पता नहीं सर, के ई, के ई, के ई, के ई तो निकल गए हैं। आप इसको रिक्वायर ईडी बोल दो या फिर आपको इसको के ई बोल दो। सर डिविडेंड कैसे निकालेंगे? बड़ा आसान है सर, अर्निंग मालूम है, काश हमको वो डिविडेंड बताते तो बात खत्म हो जाए। और डिविडेंड बताया है क्वेश्चन में, पढ़ो पढ़ो पढ़ो, कहाँ लिखा है, कहाँ लिखा है सर? लिखा है यील्ड। हे भगवान, ये क्या शब्द लिखा है? बोले 50% of profit distributed and 5% on undistributed profit, ये मिल गया। और बोले कंपनी डिविडेंड पे कर रही है 8%। 8% किसका? फेस वैल्यू का। तो मैंने पेड अप वैल्यू का 8% लिया होगा, चेक करो।
मैंने डिविडेंड लिया 80 लाख इंटू आठ परसेंट, तो कितना आ गया छह लाख चालीस। अगर मैं होता, एक शेयर का फेस वैल्यू नहीं दिया है तो हमने कितना एज्यूम कर सकते हैं, हम सौ रुपए एज्यूम किए इस क्वेश्चन में। सर क्यों, हम तो दस रुपए एज्यूम कर सकते, कर सकते हो, पर सौ रुपए एज्यूम किए। तो सर उस हिसाब से नंबर ऑफ शेयर्स कितने आ गए, अस्सी लाख डिवाइडेड बाय सौ, तो सर अस्सी हजार शेयर्स हुए, और छह लाख चालीस हजार डिवाइडेड बाय अस्सी हजार, तो डिविडेंड पर शेयर आठ रुपये आएगा ना सर। हाँ, तो sir dividend per share divided by ten, ऐसा नहीं कर सकते। बस इस क्वेश्चन में दिक्कत क्या है, इस क्वेश्चन में दिक्कत है, बोले आप अपने हिसाब से, हमने कब कहा कि डिविडेंड ग्रोथ मॉडल लगाना, बोले हम कमाई किसको मानेंगे। इन लोगों का कहना कि आप डिविडेंड पे ही क्यों फोकस कर रहे हो यार, जो रिटर्न बचा है ना पैसा वो भी तो शेयर होल्डर का है। क्या शेयर होल्डर शेयर खरीदते समय सिर्फ डिविडेंड ही देखते हैं? और चलो बहुत सारे शेयर होल्डर देखते हैं, पर जो रिटर्न कर रहे हैं वो भी तो इंपॉर्टेंट है। तो उन्होंने कहा हम यील्ड किसको मानेंगे, कमाई किसको मानेंगे, हम डिविडेंड पे फोकस नहीं करेंगे। जो डिविडेंड है उसको हम 50% वेट देंगे, और जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है उसको छोड़ेंगे नहीं, उसको हम 5% वेट देंगे। बोला है क्वेश्चन में तो बोला है। तो सर छह लाख चालीस हजार क्या था, डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, उसका हमने 50% लिया, और छह लाख बीस हजार इसका हमने 5% लिया, तो ये आ गया 351040। बोले ये है actual total income, total yield, annual yield बोल सकते हैं। अब क्या करो, अब चाहो तो डिवाइडेड बाय अस्सी हजार कर सकते हो, 3510 मैंने करके भी बताया था लॉजिक के साथ। तो सर ये आ गया था, डिवाइडेड बाय अस्सी हजार करो तो एक शेयर का पर डिविडेंड आ जाएगा या कमाई आ जाएगी, इससे डिस्काउंटिंग करोगे तो ये आ जाएगा। ग्रोथ वाली बात ही नहीं है। But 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 ICAI ने फॉर्मूला लगाया है भाई, आपको भी लगाना है। आईसीएआई ने कहा कि भाई इतनी कमाई है, अब ध्यान से समझना, इतनी कमाई है कितने पे, ये कमाई किसकी सर, इक्विटी शेयर होल्डर की। तो नीचे लिखा इक्विटी, आंसर आ गया 4.388%। इसको इन्होंने नाम दिया एनुअल यील्ड, और रिक्वायर्ड यील्ड आपको पता है। और इन्होंने कहा वैल्यू निकालने का formula annual yield divided by required yield into face value, तो आंसर आया 40.65। प्लीज ऐसे कर लेना, मैंने देखा, मेरे नज़रों में देखो तो बिल्कुल सिंपल है। मैं ये करके डिवाइडेड बाय अस्सी हज़ार करता तो मेरी पर शेयर कमाई आ जाती, उसको डिस्काउंटिंग कर देता 10 पॉइंट, तो आंसर आ जाता। ये आपके AFM मॉड्यूल का क्वेश्चन है सर, 14 मिनट्स हो गए, हाँ टाइम लगना ही था। Okay sir.
क्वेश्चन नंबर 107 हमारी बुक का, इसे भी आपको देखना पड़ेगा। और ये क्वेश्चन किसका है? ये क्वेश्चन है सस्टेनेबल ग्रोथ रेट, आया था एग्जाम, करवाना पड़ेगा, छुड़वाने का दिल था पर नहीं यार कर लो। तो अगर मैं कहूँ पूरा क्वेश्चन, पूरा क्वेश्चन में पूछा है सस्टेनेबल ग्रोथ रेट, और सर सस्टेनेबल ग्रोथ रेट का फॉर्मूला है B into R. Sir B का मतलब होता है रिटेंशन रेशियो और आर का मतलब होता है रिटर्न ऑन इक्विटी। और रिटर्न ऑन इक्विटी कैसे निकाला जाता है? पैट डिवाइडेड बाय नेटवर्थ, ये हमको पता है, इंटू हंड्रेड कर लेना। अब आईसीएआई ने सोचा कि चलो ना यार सीए इंटर भी चेक करते, उन्होंने आपको सीधा ये नहीं दिया, उन्होंने आपको सेल्स दिया, टोटल एसेट दिया, और ये याद करो आप सीए इंटर में डू पॉइंट एनालिसिस करते थे और रिटर्न ऑन इक्विटी निकालते थे तीन फॉर्मूले को यूज करके। प्लीज मैं यहाँ एक्सप्लेन कर रहा हूँ, थोड़ा सा समझ लो। पैट डिवाइडेड बाय सेल्स, तो सर ये क्या होता था? ये होता था net profit margin, PAT divided by sales, और sales divided by total asset, ये क्या होता था? एसेट टर्नओवर रेशियो। हाँ sir, total asset turnover ratio. और total asset divided by net worth, इसको बोलते थे इक्विटी मल्टीप्लायर। मतलब सर, मतलब ये कि हमारा इक्विटी कितना है, इक्विटी की अपेक्षा टोटल एसेट कितना, बात समझ में आ रही है ना, इक्विटी मल्टीप्लायर। ये इंटर बहुत ज्यादा तो पढ़ा नहीं सकता मैं। और इसको बोलते थे डू पॉइंट एनालिसिस करते थे, इसमें बहुत कुछ बातें होती थी, मैं फॉर्मूले पे फोकस करूं। सेल्स से सेल्स कटेगा, टोटल से टोटल कटेगा, तो sir PAT divided by net worth ही तो बचेगा। इंस्टीट्यूट ने ये फॉर्मूला दिया है, ये फॉर्मूला दिया है, ये फॉर्मूला दिया, बोलता न, आप निकालो क्या, आप निकालिए, अ, आर, तो निकाल लेंगे ना यार। चलो देख, तो ए बी इंडस्ट्री है, इक्विटी कैपिटल है 12 लाख, डेट है 8 लाख, ठीक है, सेल्स है 30 लाख। दो प्रपोजल है नेक्स्ट ईयर, प्रपोजल नंबर 1 पे फोकस करें, target asset to sales ratio, asset to sales, sir ये सेल्स टू एसेट है, यस, तो 0.65 की जगह 1 डिवाइडेड बाय 0.65 लिखना पड़ेगा। हाँ बोलो, हाँ सर। और सर नेट प्रॉफिट मार्जिन दे रखा है तो ये तो 4 हो गया। और sir debt, target debt equity, debt equity मिलाकर कितना है 5, मतलब टोटल एसेट कितना है 5, और सर इक्विटी कितना है 3, तो इससे क्या आर निकल जाएगा। हाँ, सिंपल है। इंस्टीट्यूट ने इस क्वेश्चन में गलती क्या किया है, इक्विटी मल्टीप्लायर उल्टा लिख दिया।
आप चाहो तो कर सकते हो, आपकी मर्जी है, बट मैं आपको गलत, ये तो गलत नहीं पढ़ा सकता कम से कम। वैसे फाइव बाई थ्री होना चाहिए, उन्होंने थ्री बाई फाइव किया, तो मेरा आंसर और आईसीएआई का आंसर मैच नहीं होगा यहाँ। आप बस अगर आपको ऐसा लग रहा नहीं हमको करना तो आप थ्री बाई फाइव करके कर लो। मैंने यहाँ भी लिख दिया था तो आंसर आ गया टेन पॉइंट टू सिक्स परसेंट। ये क्या आ गया आर, और बी हमको पता है कितना सेवेंटी फाइव परसेंट, तो बी इंटू आर करेंगे तो ग्रोथ रेट आ गया seven point six, seven point six nine five percent. This is growth rate. Okay sir, ऐसी बात किसकी हो रही, प्रपोजल टू। सर प्रपोजल टू में भी आर निकालते थे, प्रॉब्लम क्या है, ये दिया है, ये दिया है, ये सर ये तीनों चीजें दी, आर तो निकल जाएगा पर रिटेंशन रेशियो नहीं दे रखा, करे तो क्या करे। पर सर डिविडेंड दिया है पॉइंट थ्री, ठीक है, डिविडेंड दिया है सर तो अर्निंग निकल गई। सुनो, डिविडेंड दिया है इसका मतलब सर अर्निंग निकल गई, डिविडेंड माइनस कर देंगे तो रिटेंशन रेशियो निकल जाएगा, रिटेंशन रेशियो निकालना। और एक इंफॉर्मेशन के रूप में न्यू इक्विटी दे रखा है वन, इसका मतलब है सर कि न्यू इक्विटी आया है, इक्विटी आया है सर, डेट भी आया होगा वो मुझे नहीं मालूम, पर इक्विटी सिर्फ एक लाख का इश्यू हुआ है। मतलब सर पहले इक्विटी कितने का था सर, बारह लाख, तो बारह लाख से कितना हो गया, तेरह लाख हो गया इक्विटी। और सर टोटल एसेट रेशियो दे रखा है, कहाँ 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 दिया सर, ये दे रखा है टारगेट डेट, हाँ डेट इक्विटी रेशियो दे रखा है। मतलब अगर तेरह लाख, ध्यान से देखना, तेरह लाख हो गया इक्विटी, तो टोटल एसेट कितना आएगा सर, पांच गुना ज्यादा, पैंसठ लाख, आप समझ रहे हो ना, हाँ सर टोटल एसेट हो गया पैंसठ लाख। अगर टोटल एसेट पता है तो सेल्स निकल जाएगा, हाँ सर, और अगर सेल्स निकला लिखा है तो नेट प्रॉफिट मार्जिन निकल जाएगा, यस सर। और नेट प्रॉफिट मार्जिन है तो फिर तो हो ही जाएगा काम, वही तो नेट प्रॉफिट तो चाहिए, वही काम किया। आर निकालने में तो दिक्कत नहीं है। बोले टोटल इक्विटी कितना है, तेरह लाख, तो टोटल एसेट कितना हो गया पैंसठ लाख। अगर टोटल एसेट पैंसठ लाख है तो सर सेल्स निकल गया, और सेल्स निकल है तो सर नेट प्रॉफिट मार्जिन निकल गया, और नेट प्रॉफिट मार्जिन पता है मतलब नेट प्रॉफिट निकल गया, डिविडेंड मालूम है तो रिटेंशन रेशियो, और रिटेंशन रेशियो है तो ये आ गया हमारा आंसर। सर आपका आंसर मैच नहीं होगा, उसकी सिर्फ एक वजह है कि अगर आप फाइव बाय वन की जगह वन बाई फाइव ले लोगे तो हमारा आंसर मैच हो जाएगा। मुझे आंसर मैच नहीं करवाना है, कॉन्सेप्ट समझाना। ओके सर चले आगे, हाँ टाइम कम है।
एक क्वेश्चन और आया है जो रेशो से रिलेटेड है, this is EFR, external fund requirement या एक्सटर्नल फाइनेंशिंग रिक्वायरमेंट, कुछ भी बोल दीजिए, एक्सटर्नल फंड रिक्वायरमेंट एक्चुअल में। इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब ये है भैया कि कंपनी खुद से जो कमा रही है, अगर पैसों की जरूरत है तो पैसों की जरूरत है तो खुद का पैसा जो रिटर्न अर्निंग का है उसका तो यूज कर लेंगी, क्या उसके अलावा भी पैसों की जरूरत है? हाँ, अगर पैसों की जरूरत है तो डेट से उठाओगे कि, अ, बैंक लोन लोगे कि प्रेफरेंस शेयर से उठाओगे कि शॉर्ट टर्म लोन लोगे कि लॉन्ग टर्म लोन लोगे, ये सब चीजें। तो बात पढ़े एक बार, यस, ये कुछ इंफॉर्मेशन दे रखा, ये है टोटल एसेट्स और ये भी टोटल है, और बोले सेल्स फॉर द ईयर है 600 लाख, और सेल्स जो है वो ग्रो होगा 20% से। अब यहां समझने वाली बात है, सेल्स कितने परसेंट से ग्रो होगा? 20%। तो एक्सटर्नल फंड रिक्वायरमेंट में एक एजम्पशन ये चलेगी कि जिस रेशो में सेल्स बढ़ेगा उसी रेशो में हमारा टोटल एसेट्स भी बढ़ेगा, टोटल नेट एसेट्स बढ़ेगा। इसका मतलब, इसका मतलब फिक्स एसेट भी बढ़ाना पड़ेगा, स्टॉक तो बढ़ना स्वाभाविक है, रिसीवेबल भी बढ़ेगा, कैश भी आपको ज्यादा मेंटेन करना पड़ेगा, और साथ में ये पेएबल एंड प्रोविजन ये भी तो बढ़ेगा क्योंकि सेल्स बढ़ेगा तो उधार, उधार माल खरीदना पड़ेगा, माल खरीदोगे तो 20% ज्यादा तो क्रेडिटर्स भी तो बढ़ जाएंगे। तो सर हमें नेट बढ़ेगा, वैसे तो 1400 का 20% हमें पैसा चाहिए, सेल्स बढ़ा तो सेल्स ऐसे नहीं बढ़ेगा, 1400 का 20%, 1400 इंटू ट्वेंटी परसेंट, सर 280 की जरूरत है, यस, पर 200 का 20%, 200 का 20%, सर 40 की तो व्यवस्था में क्रेडिटर्स है, इनको थोड़ी पैसे देना पड़ेगा, तो 240 की जरूरत है। ओके सर, तो अब ध्यान से देखो, सबसे पहले पैसों का अरेंजमेंट कहां से होगा, कितने की जरूरत है सर? चौदह सौ, फोर्टीन हंड्रेड माइनस टू हंड्रेड किया, इसको ट्वेंटी, हमें 240 लाख की जरूरत। आपका सेल्स बढ़ रहा है ना, हाँ, तो बोलो कितने का सेल्स होगा, बोले 720 लाख, और उसका प्रॉफिट मार्जिन कितना है, बोले 4%, तो ये प्रॉफिट हो गया। क्या डिविडेंड भी दे रहा है वो, बोले हाँ 50% हम डिविडेंड दे देंगे, चलो 50% डिविडेंड भी हो गया, तो बोले 14.40 तो आपके पास है खुद के पास, किसका, रिटर्न अर्निंग, तो 240 में से 14.4 है, तो आपको कितने की और जरूरत है, 225.60 की जरूरत है। इसको बोलते हैं एक्सटर्नल फंड रिक्वायरमेंट। अब 225.60 का अरेंजमेंट कहां से होगा, मुद्दे की बात यही, देखते हैं।
इट मीन्स क्या इक्विटी शेयर से व्यवस्था करोगे कि लॉन्ग टर्म से करोगे कि शॉर्ट टर्म से करोगे? बता रहा है क्वेश्चन, कुछ कंडीशन लिखेगा, हम देखने को तैयार हैं। कंपनी की ये इच्छा है कि करंट ईयर सेल्स, याद रखना करंट ईयर सेल्स लिख दिया है, सेंस ही नहीं बनता, करंट ईयर सेल्स क्यों लिखा? बोले current year sales to short term loans and payables, ये है short term loans and payables. और करंट ईयर सेल्स कितना है? 720 नहीं है, करंट ईयर सेल्स है 600। वैसे 600 होना ही नहीं चाहिए था, 720 से ही कंपैरिजन होना चाहिए था, पर बोलो, बोले करंट ईयर सेल्स और शॉर्ट टर्म लोन्स और पेबल, ये जो रेशो है, ये ratio four is to three से ज्यादा नहीं होना चाहिए। मतलब आप देख लो रेशो एक बार चेक कर लो, कहीं आपका short term loans and advances कितना हो रहा है, एक बार चेक करते हैं कि हम मैक्सिमम सेल्स के हिसाब से maximum short term loans and advances वगैरह कितना रख सकते हैं। वो चेक किया हम लोगों ने, current year sales to short term loan ये चेक किया, तो भैया हम 450 लाख से ज्यादा शॉर्ट टर्म लोन नहीं रख सकते। अभी क्या अगर पहले से हमें मैक्सिमम 450 लाख का शॉर्ट टर्म लोन ले सकते हैं और अगर हम बैलेंस शीट में 400 है तो ठीक है 50 लाख की व्यवस्था यहाँ से हो जाएगी, पर बैलेंस शीट में 400 नहीं है, बैलेंस शीट में ये दोनों मिलाकर तो 500 है, यहाँ से तो पैसे नहीं ले सकते, उठा ही नहीं सकते। तो अब कहाँ जाए? बोले हमें कितने की व्यवस्था करना, 225.60। अब कहाँ जाए? तो बोले अब चेक करो लॉन्ग टर्म लोन, शायद ये कम हो तो लॉन्ग टर्म लोन के लिए भी बताया, fix asset to long term loan. और सर फिक्स एसेट कितना लेना है? 600 मत लेना, करंट ईयर फिक्स एसेट नहीं, 20% बढ़ा के, यहाँ करंट ईयर शब्द नहीं लिखा है। तो अब हमने चेक किया fix asset to long term, तो कितना मेंटेन कर सकते सर? हम 480 लाख तक का लॉन्ग टर्म लोन रख सकते। अभी कितना है सर? अभी है 400, तो चलो 80 लाख यहाँ से व्यवस्था हो जाएगा, ये हो गए 80 लाख। बचा हुआ क्या करोगे? इक्विटी। और चाहो तो इसको डेट इक्विटी रेशियो से चेक करना चाहिए था, क्यों? क्योंकि दिया हुआ है तो डेट इक्विटी रेशियो से चेक करते, कहीं डेट एक्सीड तो नहीं हो गया 1.5 से। But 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 ICAI ने नहीं किया तो मैं भी अपना क्यों दिमाग खराब करूं, मैंने भी नहीं करवाया। बाकी आपका दिल करेगा तो आप चेक कर लेना, वो कम ही रह रहा। तो ये क्वेश्चन था रेशियो का। अब हम वापस आ रहे हैं, हम किस पे आ रहे हैं? हम आ रहे हैं अपने सिक्योरिटी एनालिसिस पे। ये दोनों ये करवाना जरूरी था ना यार, इसलिए मैंने करवाया। अब हम आ रहे हैं सिक्योरिटी एनालिसिस। अ, इसमें मेरे पास प्रॉपर ऐसे बोर्ड नोट्स नहीं है तो आपको मैनेज करना होगा। और हम तैयार, प्रॉपर बोर्ड नोट्स नहीं है, मैंने पहले ही कहा था, ये दिख रहा होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। और सर नहीं दिख रहा है तो मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि आपको दिख रहा है। कॉपी होगी ना यार, कॉपी में देख लो, लिखवाया हूँ कितना बड़ा बड़ा लिखवाया हूँ।
Okay sir, sir security analysis क्या होता था, सिक्योरिटी वैल्यूएशन क्या होता था भाई? सर सिक्योरिटी वैल्यूएशन में हम लोग हम्म बैलेंस शीट देखते थे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट देखते थे, कैश फ्लो देखते थे, फिर देखते थे डिविडेंड और फिर फ्यूचर में डिविडेंड जो मिलेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू। ये सब हमने कहाँ पढ़ा? सिक्योरिटी वैल्यूएशन में, जिसको आप फंडामेंटल एनालिसिस बोलते हैं। लेकिन यार क्या सीरियसली ये सारी चीजें देखते हैं हम शेयर खरीदते समय? नहीं सर, हम तो चार्ट्स देखते हैं, उसमें देखते हैं line chart, point and figure chart, बहुत सारे बहुत सारे चार्ट्स हो गए सर। वो तो पॉइंट एंड फिगर की बात नहीं, और बोल और बोल दो कैंडल स्टिक, अच्छा सर, और क्या हो जाए सर बार चार्ट। हम चार्ट्स देखते थे सर, चार्ट्स, और चार्ट देख के हम अनुमान लगाते थे कि प्राइस किधर जा रहा, हमें कंपनी की बैलेंस शीट से कोई मतलब नहीं है। और वो जो चार्ट्स देखकर अप डाउन अप डाउन वो देख के हम देख अनुमान लगाते थे कि आगे क्या होने वाला है, और बस हमें सिग्नल मिल जाता था यार खरीदना है, हमें सिग्नल मिल जाता था कि बेचना है। उसको क्या बोलते थे हम? टेक्निकल एनालिसिस। अभी हमें क्या पढ़ना है? हमें पढ़ना है टेक्निकल एनालिसिस, ठीक है सर। और उसमें क्या पढ़ना है सर? हमें न्यूमेरिकल पार्ट पढ़ना है, और न्यूमेरिकल पार्ट में हमें पढ़ना मूविंग एवरेज और एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस। थियरी तो मैं अभी यहाँ नहीं करवा रहा, मूविंग एवरेज और एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस, ठीक है। और ये दोनों दो ही क्वेश्चन है और दोनों की दोनों आपके AFM मॉड्यूल में है, तो प्लीज ये दोनों क्वेश्चन देख लेना भाई। सर तो मूविंग एवरेज कितने टाइप के होते हैं? एक सिंपल मूविंग एवरेज और एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। और आपको सिंपल सी बात बोल रहा हूं, आपको सिंपल मूविंग एवरेज नहीं है, क्वेश्चन ही नहीं है, आपको एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। सर होता क्या है वो मैं करवा रहा हूं, पर सिंपल मूविंग एवरेज किया किए बिना एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज समझ में नहीं है। सर है क्या एवरेज, क्यों कर रहा है, वो मैं कर, करवा चुका हूं, है ना, पता है आपको, मैं सीधा कैलकुलेशन करके छोड़ दूंगा, पर थोड़ा सा याद दिला देता हूं। मान लो ये डे दे रखे हैं, ओके, और ये प्राइस दे रखा है, ठीक है सर, और मांगा जा रहा five days simple moving average. Sir क्यों? वो मैं पहले एवरेज एवरेज निकालना आता ना, हाँ सर पांच दिन का एवरेज, सर पांच दिन का एवरेज यहाँ निकाल लेंगे, यस, फिर अगले पांच दिन का एवरेज निकालते जाएंगे, फिर पांच दिन, पांच पांच दिन का एवरेज निकालना है, सर स्टार्ट। तो मैंने वही काम किया, पहले ये पांच दिन का एवरेज निकाला डिवाइडेड बाय फाइव, और फिर यहां से यहां तक पांच दिन का एवरेज निकाला, फिर यहां से यहां तक पांच दिन का एवरेज निकाला, ये एवरेज निकाला। अब सवाल है कि एवरेज क्यों निकाला गया, वो मैं समझाया था आपको इस चार्ट के माध्यम से। और मैंने कहा था देखो भाई ये है शेयर का प्राइस, शेयर का प्राइस जो कैंडल स्टिक दिख रहा है ना, वो है शेयर का। और सर ये है मूविंग एवरेज। हाँ सर ये जा रहा है, इसको बोल रहा है मैं आप मूविंग एवरेज। बस एक बात बताओ, शेयर जो फ्लक्चुएट होता है जबरदस्त, क्या एवरेज भी फ्लक्चुएट होता होगा उसी स्पीड से? नहीं सर, एवरेज तो यार बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशन का एवरेज किया, फिर बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशन का एवरेज किया, तो मैं जानता हूं ये क्या फ्लक्चुएशन हो रहा है सर, शेयर फ्लक्चुएट हो रहा है। पर जब इनका मैंने पांच पांच दिन का एवरेज किया ना, तो वो उतना फ्लक्चुएट नहीं होगा, वो थोड़ा स्मूथ जाएगा। हाँ सर वो जा रहा है स्मूथ, ये वाला शॉर्ट टर्म मूविंग एवरेज था। और जब मैं 20-20 दिन का एवरेज निकालूंगा, आप करके देख लेना, जब 20-20 तो और भी स्मूथ जाएगा। ठीक है सर, ये, ये रेड वाला दिख रहा है ना, जो नीचे वाला, ये और भी स्मूथ जा रहा है। सर कर क्या रहे हो बेटे? हम इसमें ये सीखे थे कि जब जब भी ये कटता है, हाँ सर कटता है, मतलब ये शेयर का प्राइस है और ये शेयर का प्राइस यहाँ कट के निकला, इसको भी काट दिया, इसको भी काट दिया, यस सर, तो हमें सिग्नल मिल जाता था। सर किस बात का सिग्नल? हमें ये सिग्नल मिलता था कि हमें खरीदना है कि बेचना है। सर समझाना यहाँ तो मुश्किल है बेटे, एक बात बताओ, जब यहाँ शेयर का प्राइस हुआ, ये, ये देखो, यहाँ देखो, मैं पूरी तरह से ये, ये जो है, ये देखो, ये डाउन हो रहा है, हाँ सर ये डाउन हुआ, प्राइस डाउन हुआ तो ये एवरेज भी तो डाउन होगा, हाँ, और ये जो लॉन्ग टर्म है ये भी डाउन होगा। तो जब यहाँ कटता है और ये जो शॉर्ट टर्म मूविंग एवरेज है वो ऐसा काट के डाउन होने लगता ना, तब हमें सिग्नल मिल जाता कि भैया बेचो, मार्केट बियरिश है। सर प्राइस तो यहां भी डाउन हुआ, यहां भी प्राइस डाउन हुआ, मेरी बात समझने की कोशिश करो, प्राइस ने काट दिया, पर इस ये जो लॉन्ग टर्म मूविंग एवरेज को इसको शॉर्ट टर्म ने नहीं काटा, अभी सिग्नल नहीं मिला। सिग्नल कब मिलता है, मैं क्या कहना चाहता हूं, क्या किसी दिन प्राइस बहुत कम हो गया क्या तो बेच देंगे क्या? नहीं, वो हो सकता है, पर उसका जो एवरेज कभी भी सीधा डाउन नहीं होता। एवरेज तो तब डाउन होगा जब प्राइस बहुत ज्यादा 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 कम होते जा रहा, कम होते जा रहा, तब ये मूविंग एवरेज तब समझ में आता है। खैर इस पे रिसर्च मैं नहीं करवा सकता, एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ाऊं तो ज्यादा अच्छा। हमें क्या आता है? हमें एवरेज निकालने के लिए आता है, और हमें कौन सा एवरेज निकालने आता है? एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। उसी की बात करूंगा। प्लीज मैं आपसे हाथ जोड़ रहा हूं, मुझे शेयर मार्केट से मतलब नहीं है, मैं यहाँ काम की चीज पढ़ा रहा हूँ, प्लीज रिवीजन करना, पास होना सबसे पहले। सर एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है क्या? प्लीज यहाँ का क्वेश्चन आता, ध्यान से देखो। तो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का फॉर्मूला है previous exponential moving average closing price minus previous EMA into adjustment factor. और एडजस्टमेंट फैक्टर नहीं दिया है तो लोगे टू एन प्लस वन। हे भगवान सर ये क्या पढ़ा है वो आगे बता रहा हूँ सर, ये फॉर्मूला याद हो जाएगा, अभी बताता हूँ, सुनो ध्यान से।
मूविंग एवरेज, एवरेज का मतलब होता क्या है सर? वैसे तो एवरेज का मतलब एक ये भी होता है कि जो पास्ट में हुआ है उसी का एवरेज किया तो वो फ्यूचर में होगा। तो मैंने 26 तारीख को एवरेज निकाला, 26 तारीख को, ध्यान से समझना बेटे, फॉर्मूला याद करवाने की कोशिश कर रहा हूं। और 26 को मैंने एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज निकाला, वो निकाला 27, इस उम्मीद से कि अब जो शेयर का प्राइस है वो 27 तारीख को, सॉरी 26 तारीख को कितना निकला, सत्ताईस रुपये, सत्ताईस रुपया। तो मैंने कहा आने वाले दिन में, अगले दिन शेयर का प्राइस 27 होगा, मेरा अनुमान था। कैसे निकाला सर? पास्ट को देखकर। पर हो गया 30। ओहो, तो क्या मेरा एवरेज गड़बड़ हो गया? यस। तो सर ठीक तो करना पड़ेगा। तो सर ठीक है, अगले दिन का एवरेज, अगले दिन का एवरेज बोले ऐसे निकलेगा, बोले 27 कब का था सर? पिछला हमने निकाला था, पर वो तो गलत था, एरर। कितने का डिफरेंस आ गया सर? एरर आ गया 3 रुपए का। तो सर 3 इसमें प्लस कर दे, बोले 3 प्लस मत करो, ऐसे में तो फिर शेयर का प्राइस ही उतना ही फ्लक्चुएट होगा जितना शेयर का प्राइस फ्लक्चुएट हो रहा। बोले थोड़ा सा एडजस्टमेंट फैक्टर करो या एडजस्टमेंट फैक्टर से मल्टीप्लाई करो, और ये दिया रहेगा क्वेश्चन में, या तो निकालना है तो 2 डिवाइडेड बाय एन प्लस वन। और मैंने आपको बताया भी था शॉर्ट टर्म में एडजस्टमेंट फैक्टर ज़्यादा होता है और लॉन्ग टर्म में कम होता है। मेरे ख्याल से ये समझाने में ज़्यादा टाइम लग जाएगा, पर सोचो अगर मैं 50 दिन, एन का मतलब नंबर ऑफ डेज, अगर मैं यहाँ 50 दिन लेता हूँ तो एडजस्टमेंट फैक्टर बहुत थोड़ा सा आएगा, स्मूथ रहेगा। खैर मैं क्यों बताऊँ, फॉर्मूला लगा लेना। ओके सर, तो सर एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज कैसे निकलेगा? पिछला जो एवरेज निकाला था प्लस जो प्राइस है, दोनों का डिफरेंस जो निकाला था सर, ये एरर हो गया और उसको एडजस्टमेंट फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देना। तो ये कितना आ गया? हमने कहा अगले दिन होगा 28.95, पर अगले दिन कितना हो गया 25। तो फिर ठीक करते हैं 28.95, जो भी डिफरेंस आएगा 25 माइनस ये, और मल्टीप्लाई किससे करेंगे? एडजस्टमेंट फैक्टर से, बस ये चलते रहेगा। और सर अगर एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज नहीं दिया है पिछले दिन का तो सिंपल मूविंग एवरेज ले लेना, कुछ ना कुछ तो दिया रहेगा। हमें यही कैलकुलेशन के लिए आता है। ये क्वेश्चन है question number 1, security analysis chapter, T Y K one, page number 4.3। देखिए, यस सर, मेरे ख्याल से दिख रहा होगा आपको। हाँ सर दिख रहा है ना यार, आप उसका टेंशन मत लो। तो 6 से 17 तारीख का मंथ दे रखा है, डेट दे रखा है थर्सडे, और ये सेंसेक्स दे रखा है, छुट्टी जो हो रही है उसको आप भूल जाइए। हमें क्या निकालना सर? हमें निकालना एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। कितना? 30 डेज सिंपल मूविंग एवरेज, मतलब पिछला सिंपल मूविंग है 30,000 दे रखा है, मतलब इसके पहले का दे रखा है 30,000, लेकिन प्राइस कितना हो गया 29522, और ये दे रखा है एडजस्टमेंट फैक्टर 0.062। निकाल सकते हैं सबसे पहले इस डेट का। हाँ सर, 30,000 प्लस 29522 माइनस 30,000 इंटू 0.62, 0.062, सिंपल तो है यार। ओके सर, ये निकल गया।
फिर ये जो प्रीवियस आया उसको यहाँ छुप, और एक्चुअल प्राइस तो ये हो गया। ठीक है सर, ऐसे निकालें। और फिर पूछा भी कमेंट करो, तो कमेंट इसको देखकर कर दिया, बोले ये देखो ना यार धीरे धीरे बढ़ रहा है, तो जो मार्केट है ना वो बियरिश है, तो हमें लॉन्ग पोजीशन, सॉरी बढ़ रहा है तो ये बुलिश है और हमें लॉन्ग पोजीशन लेना चाहिए। बढ़ रहा है मार्केट मतलब एवरेज ऐसे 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 जा रहा है, जब बढ़ रहा है तो भैया आप बुलिश है, लॉन्ग पोजीशन लीजिए, बात खत्म कीजिए। ठीक है, तो एक ये क्वेश्चन था और एक क्वेश्चन था एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस पे, थोड़ा बहुत एफिशिएंट मार्केट समझाना पड़ेगा, वो मैं समझाते हुए वो वाला क्वेश्चन भी डिस्कस कर देता हूँ। ठीक है, चलो जी, अब बात कर रहे हैं हम लोग एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस। ये क्या है, सुना ध्यान से। मैंने बताया था यार ऐसा मार्केट है जिसमें किसी भी कंपनी का, या फिर आप किसी भी कंपनी छोड़ो, सेंसेक्स किस तरफ जाने वाला है या फिर रिलायंस का शेयर किधर जाने वाला, वो कोई भी बड़ी आसानी से पता लगा सकता है। तो ऐसा मार्केट इनएफिशिएंट मार्केट कहलाता है। मतलब चीज़ें अगर बड़ी आसानी से बता दें, और मैंने आपको एग्जाम्पल भी बताया था कि यार एक अकाउंटिंग का टेस्ट है, हाँ, और उसमें सीए लोग एग्ज़ाम देने वाले, प्राइज़ मिलेगा जो अच्छा परफॉर्मेंस करेगा। और कुछ ऐसे भी बच्चे जो इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ रहे, कुछ साइंस वाले भी आते, बोले चलो हमको भी अकाउंटिंग का टेस्ट देना है, उनको अकाउंटिंग नहीं आता तो भी वो देना चाहते हैं। तो यार इनएफिशिएंट लोग हैं ना यार, उनको तो वैसे ही हटा दो। मैंने आपको क्रिकेट का भी एग्जाम्पल दिया था कि यार एक मैच, एक कंपटीशन है, वर्ल्ड कप चल रहा है, उसमें नेपाल की भी टीम आई है और इसके अलावा दुबई की भी टीम आई है, और मैंने कहा इंडिया भी है, पाकिस्तान भी है, और हमारा बहुत सारे लोग हैं। ठीक है, अब इसमें से क्या आप, अगर मैं कहता हूँ सिर्फ इंडिया है, इंडिया ओके सर, हमारा वर्ल्ड कप चल रहा है, तीन ही टीम है, इंडिया की टीम है, ओके सर, अमेरिका भी खेल रहा है, ओके सर, और साथ में सर, और साथ में दुबई भी है। सर दुबई कहाँ से आ गया है, चलो कौन जीतेगा बताओ सर, अब इंडिया जीतेगा, खत्म कहानी। कैसा कंपटीशन? कंपटीशन तो तब है जब बड़ी-बड़ी टीमें हो और उनके बीच में कंपटीशन, this is efficient, कोई ना बता पाए कि क्या होने वाला है। यही चीज यहां भी एप्लीकेबल। एफिशिएंट मार्केट का मतलब है भाई ये एफिशिएंट पोर्टफोलियो और कौन सा एफिशिएंट पोर्टफोलियो और ऑप्टिमम पोर्टफोलियो, ये मैंने पोर्टफोलियो में भी बताया था सेम एग्जांपल, यहां भी वही बात है कि यार मार्केट तो वो है जिसमें कोई अनुमान ना लगा पाए कि क्या होने वाला है। अगर कोई भी अनुमान लगा दिया तो ये कौन सा है सर, ये तो इनएफिशिएंट है सर। एफिशिएंट में अब मुझे बताना, शेयर का प्राइस 250 था, अगले दिन 260 हुआ, फिर 270 हुआ, फिर 280 हुआ, फिर 290 हुआ, फिर 300 हुआ, फिर 310 हुआ, अगला क्या होने वाला तो 320 बढ़ रहा है। कोई भी बता देगा, ये तो बच्चा भी बता देगा कि प्राइस बढ़ रहा तो आगे भी बढ़ेगा, पास्ट को देखकर। ऐसा मार्केट इनएफिशिएंट।
तो सर चार्ट देखकर अगर बता देंगे कि क्या हो रहा है तो कोई मतलब नहीं है। एफिशिएंट मार्केट तो वह है कि आप बता ही नहीं सकते कि क्या हो रहा है। ठीक है सर, यहाँ तक बात समझ में। अब एफिशिएंट को भी तीन पार्ट में बांट दिया, strong form of efficient market, semi strong form और वीक फॉर्म। पहली बात, सिंपल सा चार्ट देखकर कोई भी बता देगा। आपका चार्ट देखकर अगर बत-, चार्ट मतलब आप समझ गए हो, तो ऐसा मार्केट इनएफिशिएंट मार्केट है। ओके सर, ये इनएफिशिएंट मार्केट। अब यार है चार्ट देखकर कोई बता नहीं पा रहा, तो सर एफिशिएंट है। बोले एफिशिएंट तो है, सिर्फ चार्ट की बात मत करो, इसके अलावा भी टेक्निकल एनालिसिस को यूज करके तो आप बता ही नहीं पा रहे हो कि किधर मार्केट जा रहा है। एफिशिएंट है पर ऐसा मार्केट पूरी तरह से एफिशिएंट नहीं बोलते, कि इसको बोलते कि हाँ वीक फॉर्म ऑफ एफिशिएंट है। चार्ट देख के तो नहीं बता पा रहे, पर किसी और तरीके से इनसाइडर ट्रेडिंग को यूज करके किसी और तरीके से बता सकते हैं कि क्या होने वाला है। ऐसा मार्केट एफिशिएंट है पर ऐसा मार्केट कौन सा कहलाएगा sir? Weak form of efficient market. बात समझना। पहला, अगर आप चार्ट देखकर बता रहे हो कि क्या होने वाला है, इनएफिशिएंट। सर चार्ट देखकर पता नहीं लग पा रहा, लेकिन जो पब्लिकली अवेलेबल इंफॉर्मेशन है उसको देखकर थोड़ा बहुत आइडिया लग रहा है कि मार्केट किधर जाने वाला है। तो ऐसा मार्केट मैं ये कहूँगा कि ये अभी भी आप पता लगा रहे हो तो ये वीक फॉर्म है, है एफिशिएंट पर वीक फॉर्म है, क्योंकि चार्ट से तो पता नहीं लग रहा, पर कहीं और इंफॉर्मेशन को यूज करके आप अनुमान लगा लोगे ना। तो सर चार्ट देखकर पता लगा पा रहे हो ना, तो हम पब्लिकली अवेलेबल इंफॉर्मेशन को यूज करके पता लगा पा रहे हैं, पर फिर भी हम इनसाइडर ट्रेडिंग की हेल्प से पता लगा रहे हैं कि मार्केट में क्या होने वाला है। चार्ट फेल हो गया, ठीक है, और पब्लिकली अवेलेबल इंफॉर्मेशन भी फेल हो गई, मतलब पहले ही इफेक्ट पड़ चुका है। तो ऐसा मार्केट सेमी स्ट्रॉन्ग, और स्ट्रॉन्ग मतलब आप पता ही नहीं लगा पाओगे कि क्या हो रहा है। सर समझ में नहीं आया, समझने की ज़रूरत भी नहीं है, इतने जल्दी समझा भी नहीं सकता, यूज कर रहा हूँ जल्दी से। हमें क्या आता है? हमें ये सब नहीं आता, हमें ये आता है कि बताओ मार्केट जो है वो weak form of efficient market है कि नहीं। बिल्कुल ध्यान से समझ रहा मैं क्या बोल रहा हूँ। अगर आपको कुछ प्राइस बताएगा और उस प्राइस को से अगर आपने अनुमान लगा लिया कि मार्केट किधर जाने वाला है, इनएफिशिएंट, तो फिर हम कहेंगे कि ये market weak form of efficient market नहीं है, क्योंकि आप चार्ट देखकर पता लगा। पर अगर कुछ आपको प्राइस दिया और उस प्राइस की मदद से आप बता ही नहीं पा रहे हो कि मार्केट किधर जाने वाला है, तो मैंने कहा हाँ आप बता ही नहीं पा रहे तो ये एफिशिएंट है, पर ये कौन सा है, वीक फॉर्म। और लेकिन ऐसा नहीं कि पता नहीं लगाया जा सकता, पता लगाया जा सकता, वो हम वो पूछता नहीं है। तो हमें क्या टेस्ट करने के लिए आता है कि market weak form of efficient market है कि नहीं। इसके लिए दो चीजें हैं, एक है रन टेस्ट।
और एक है auto correlation test. Serial correlation test भी होता है, पर मैं वो नहीं करवा रहा हूँ, जो आपके काम की चीज़ है वो करवा रहा हूँ। ठीक है सर, क्या होता है रन टेस्ट, याद दिला रहा हूँ क्या होता है। क्या हमारे AFM मॉड्यूल का है S T Y K two page number four point three ये क्वेश्चन है हमारी बुक का, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी है, मॉड्यूल में जाओगे तो T Y K two page number four point three five. सुनना ध्यान से भाई साहब, ये प्राइस दिया है, ठीक है, प्राइस दिया है। पहला काम हमें ये करना, इसको बोलते हैं रन टेस्ट। प्राइस अगर कम होता है तो माइनस का साइन लगाना है, पिछले प्राइस से अगर अगला प्राइस बढ़ता है तो प्लस का साइन लगाना है। यहाँ तक बात समझ में आ गई? और वही हमने किया, माइनस का साइन लगाया, प्लस का साइन लगाया, फिर कम हो गया तो फिर माइनस का, फिर बढ़ा तो फिर प्लस का, फिर बढ़ा तो फिर प्लस का, इस तरह से किया। कोई दिक्कत है कि यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं। फिर हमने ये चेक किया कि साइन कितने बार चेंज हो रहा है। ओहो सर, ये एक बार, ये दो बार, मतलब जब plus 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 चल रहा था तो माइनस हो गया, तो साइन चेंज हो गया, एक बार, दो बार, तीन बार। तो हमने कहा कि कितने बार साइन चेंज हुआ और आंसर आ गया। इसको बोला जाता है रन। रन का मतलब जो साइन है प्लस से माइनस वो कितने बार चेंज हुआ, तो देखोगे तो आठ बार चेंज हुआ। ठीक है सर, इसे करना क्या है, अब ध्यान से मैं अब दे रहा हूं कॉन्सेप्ट। तो टाइम लगेगा, दो मिनट लगेगा यार, थोड़ा सा टाइम मुझे दे दो। अगर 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 नंबर ऑफ रन्स ज्यादा है, अगर नंबर ऑफ रन्स बहुत ज्यादा है, इसका मतलब क्या साइन बार बार चेंज हुआ? हाँ सर, मतलब जल्दी से प्लस होता फिर माइनस हो जाता, फिर प्लस हो जाता, फिर माइनस हो जाता, फिर प्लस हो जाता, फिर माइनस हो जाता, फिर प्लस हो जाता, फिर माइनस हो जाता, यही हो रहा है सर। साइन बार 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 चेंज हुआ है, मतलब नंबर ऑफ रन्स ज्यादा है। यस, अगर नंबर ऑफ रन्स ज्यादा है तो भैया पता लगा लोगे कि अगला क्या होने वाला है। कैसे सर? प्लस हुआ, नंबर ऑफ रन्स ज्यादा तो अगला माइनस होगा, अच्छा फिर प्लस होगा, तो सर यहां प्राइस कम होगा, खरीद लो, और जैसे ही माइनस हुआ खरीदिए तो अगला क्या होगा, प्लस होगा तो बेच देना, फिर माइनस होगा, जब प्लस हुआ तो आपको पता लग गया अब तो माइनस होने वाला, खरीद लेना, और फिर जैसे ही प्लस हुआ तो बेच देना, ज्यादा रखना मत क्योंकि तुरंत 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 चेंज हो जाता है। ओहो फ्लक्चुएट है, तो जैसे ही माइनस हुआ प्राइस हुआ खरीदो, जैसे ही बढ़ा तो बेच दो, ज्यादा होल्ड करके नहीं रखना। तो सर नंबर ऑफ रन्स क्या ज्यादा नहीं होना चाहिए। सर ये ज्यादा है क्या, वही तो पता लगाना कि ज्यादा है कि कम है। तो सर नंबर ऑफ रन्स क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। अगर ऐसा है नंबर ऑफ रन्स कम होना चाहिए, अगर नंबर ऑफ रन्स कम है इसका मतलब सर साइन बड़ी मुश्किल से चेंज होता है, मतलब sir plus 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 होता है, प्लस होता तो बहुत बार होता है और माइनस होता है तो बहुत बार होता है, फिर प्लस हुआ तो क्या यहां भी आप प्रॉफिट कमा सकते हो? हाँ सर, जैसी प्लस हुआ या फिर जैसी माइनस हुआ तो खरीदो भाई, या फिर हाँ जी खरीद लो, ओके।
या फिर सुनो, यहाँ माइनस था, जैसे ही माइनस से प्लस हुआ ना तो यहाँ खरीद लीजिए, खरीद लिया, अभी होल्ड करो। क्यों? क्योंकि प्लस होगा तो बहुत बार लंबे समय तक प्लस होगा, होल्ड करके रखो। और जैसे ही अगला माइनस हुआ, एक बार माइनस हुआ, जैसे ही एक बार माइनस हुआ साइन चेंज हुआ, बेच दो। क्यों सर? क्योंकि भाई और गिरेगा मार्केट। और जैसे ही माइनस से प्लस हुआ तो अब पता लगा कि अब अगला प्लस होगा, तो मतलब सर आप प्रॉफिट कमा सकते हो। यस। तो क्या नंबर ऑफ रन्स कम होना चाहिए? ना तो नंबर ऑफ रन्स ज्यादा होना चाहिए, ना तो नंबर ऑफ रन्स कम होना चाहिए, नंबर ऑफ रन्स एवरेज होना चाहिए। That's it. और ये जो आठ निकला है ये एवरेज है कि नहीं है ये हमको नहीं मालूम, कॉन्सेप्ट ये है एक्चुअल। ओके सर, तो सर अब क्या करेंगे, अब हमको निकालना पड़ेगा एवरेज, और एवरेज निकालने के लिए सबसे पहले हमें एन वन की जरूरत पड़ेगी। एन वन का मतलब नंबर ऑफ प्लस, प्लस कितने कितने बार हुआ है, और एन टू का मतलब माइनस, ठीक। और अब एवरेज का फॉर्मूला देख लेना, याद करना पड़ेगा, कोई डेरिवेशन वेरिएशन का चक्कर नहीं है, बहुत टाइम लगेगा। अब हमने एवरेज, एवरेज को बोलते हैं म्यू, और ये फॉर्मूला है two N one N two N one plus N two plus one, और हमने एवरेज निकाला तो एवरेज आया टेन पॉइंट टू सिक्स। मतलब नंबर ऑफ रन्स कितना होना चाहिए, नंबर ऑफ रन्स होना चाहिए टेन पॉइंट टू सिक्स ना, ये होना चाहिए भाई, ये, ये टेन पॉइंट टू। अगर टेन पॉइंट टू सिक्स है तो कोई भी बता नहीं पाएगा कि क्या होने वाला, मतलब कभी भी प्लस हो जाता, कभी भी माइनस हो जाता, कैसे बताओगे? कभी प्लस होता तो कई बार, कभी कभी प्लस से एकदम से माइनस हो जाता है एवरेज, अब नहीं बता सकते। पर यार टेन पॉइंट टू सिक्स बहुत ये नहीं है, मतलब यार हमेशा ये तो कभी भी फिर ये तो ऐसा मार्केट हमेशा इनएफिशिएंट टेन पॉइंट टू सिक्स जरूरी नहीं है कि आएगा, तो फिर यह हमेशा इनएफिशिएंट कहलाएगा कि नहीं। बोले एवरेज का मतलब ऐसा नहीं कि टेन पॉइंट टू सिक्स है ना, थोड़ा सा आप रेंज ले लीजिए, थोड़ा सा कम थोड़ा सा ज्यादा चलेगा। मतलब हमको क्या निकालना पड़ेगा, स्टैंडर्ड डेविएशन, किसका, रन का, थोड़ा सा कम इस रेंज में अगर आता ना तो हम कहेंगे ठीक है जी एफिशिएंट है भी, पर जब बहुत ही कम हो गया या बहुत ही ज्यादा हो गया तो फिर हमने कहा दिक्कत है। हमारा टारगेट क्या है, एवरेज होना चाहिए, वही मैंने किया और स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला बनाया, mu minus one, mu minus two, N one plus N two minus one और डेविएशन। आईसीएआई ये वाला फॉर्मूला यूज करता है, मुझे रटना नहीं आता, तो रट तो आप तो भी रहे हो बेटे, मैं फिर से आप चाहो तो इसको कर लेना, चाहो तो इसको कर लेना। स्टैंडर्ड डेविएशन आ गया टू पॉइंट जीरो सिक्स।
मतलब सर 10.26 क्या है एवरेज, इससे कम इससे ज्यादा चलेगा, लेकिन कितना 2.06। अब सर स्टैंडर्ड डेविएशन, अब दिक्कत क्या है, मुझे क्या देना है रेंज। ओके, अब रेंज दो चीजों पर डिपेंड करता है, क्या क्या, एक तो मतलब देखो ये आया था एवरेज, प्लस करेंगे स्टैंडर्ड डेविएशन, ये आया था एवरेज माइनस करेंगे स्टैंडर्ड डेविएशन। मैंने कहा था ना प्लस होगा स्टैंडर्ड डेविएशन माइनस होगा स्टैंडर्ड डेविएशन, पर बीच में जो एक चीज और आ रही है वो आ रही है टी। टी का मतलब टी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल, और टी दो चीजों पर डिपेंड करता है। सर इसका फैक्टर दिया रहेगा बुक में, चिंता मत करो, पर वो दो चीजों पे डिपेंड करता है। एक है लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस और दूसरा है डिग्री ऑफ फ्रीडम। हे भगवान, कर लेना भाई, पता नहीं institute. Sir degree of freedom कैसे निकलता है, N one plus N two minus one, तो ये कितना आ गया अठारह। तो अठारह हमें क्या निकालना, हमें टी की वैल्यू चाहिए, बाकी हमको स्टैंडर्ड डेविएशन तो मिल गया। तो अठारह डिग्री ऑफ फ्रीडम पर आपको चेक करना। अब क्वेश्चन बताएगा, अब देखो क्वेश्चन कैसे बता रहा है। You are required to test the weak form of efficiency, और आपको पाँच परसेंट लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस पे काम करना और टेन परसेंट, और पाँच परसेंट और सर डिग्री ऑफ फ्रीडम तो कितना है अठारह, तो पाँच परसेंट लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस पे उसने टी का वैल्यू दिया है two point one zero one, और दस पे कितना दिया one point seven three four. तो पहले पाँच परसेंट लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस पे हम रेंज निकालने की कोशिश कर रहे हैं और रेंज निकल गया पाँच परसेंट पे। ध्यान से देखना, पाँच परसेंट पे ये वैल्यू दिया है, ये आ गया हमारा lower limit fourteen point five nine, upper limit plus है ना, ये आ गया, और लोअर लिमिट ये आ गया। अगर इसके बीच में है रन तो हम कहेंगे कि ठीक है जी, ऐसा मार्केट एफिशिएंट है और वीक फॉर्म ऑफ एफिशिएंट है। हम ये नहीं बोल सकते कि स्ट्रॉन्ग है क्योंकि हमें और चा-, सारी इंफॉर्मेशन नहीं दी। क्या आठ इन दोनों के बीच में है? यस, तो हम कहेंगे कि हाँ जी, market is weak form of efficient market. ऐसे ही किस पे करना, दस पे करना। ठीक है, मैं जितनी मेहनत करवा सकता था, जितने कम समय में उतने कम समय में करवा रहा हूँ, बाकी फिर आप देख लेना। अगर आपको ऐसा लगता नहीं सर और डूब के देखना है तो भाई फिर तो आप लेक्चर ही देखना पड़ेगा। मैंने कहा ना टेक्निकल टॉपिक। ओके, एक ये था और एक था ऑटो कोरिलेशन टेस्ट। सर ये क्या होता था, सुना ध्यान से सुनोगे, बस खत्म खत्म कर रहा हूँ लेक्चर। मैंने टोटल शेयर का प्राइस निकाला।
बीस दिनों का, मान लो बीस दिनों का, और बीस दिन के शेयर के प्राइस को मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर लिया, पहला दस दिन इधर, दस दिन इधर, और उसका चेंज निकाला, मतलब पिछले प्राइस से अभी सर एग्जाम्पल उससे बताओ ना यार, हाँ चलो इससे बताता हूँ। ये ओपन और क्लोज और लो हमारे काम का नहीं है, हमारे सॉरी हमारे काम का है open low high closing price. Total कितना दिन है? बीस दिन। मैं कॉन्सेप्ट करवाऊँगा इसमें। टोटल कितना दिन है? बीस दिन। तो बीस दिन को मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया, दस दिन दस दिन, और इसमें कितना चेंज हो रहा है मैंने ये निकाला, परसेंटेज नहीं निकाला, सिर्फ अमाउंट निकाला, कितना चेंज। तो ये कितने दिन का निकलेगा? नौ दिन। और ये पीरियड कितना निकल, कितने दिन का? नौ दिन। इसको ले लिया एक्स और इसको ले लिया वाई, और इन दोनों पीरियड के बीच में मैं कोरिलेशन निकालने की कोशिश कर रहा हूँ। कोरिलेशन याद करो, कोरिलेशन वो तो निकाल लेंगे सर। और मैं ये चेक करने की कोशिश कर रहा हूँ कि पॉजिटिव कोरिलेशन है कि नेगेटिव है। सर अगर पॉजिटिव है, परफेक्ट पॉजिटिव की बात करो, अगर पॉजिटिव है तो सर अगर ये वाला पीरियड का बढ़ा तो अगले आने वाले दस, दस दिन का भी बढ़ेगा, अनुमान लगा लोगे। और सर अगर ये वाला गिरा तो दूसरा भी गिरेगा, सर नेगेटिव, ये भी पॉजिटिव है। पॉजिटिव कोरिलेशन से पता लगा लोगे कि एक बढ़ा तो दूसरा भी बढ़ा, मतलब पॉजिटिव कोरिलेशन है। तो बोले ऐसे में ना आप पता लगा लोगे, पता लगा लोगे मतलब इनएफिशिएंट मार्केट। और सर पता नहीं लगा पाए, अच्छा सर ऐसा हुआ इस पीरियड का बढ़ता है तो इस पीरियड का गिरता है तो भी पता लगा लोगे, अच्छा अभी बढ़ा क्या, अब तो गिरने वाला है, तो भी पता लगा लोगे। मतलब ना तो पॉजिटिव कोरिलेशन होना चाहिए ना तो नेगेटिव कोरिलेशन होना चाहिए, तो कोरिलेशन कितना होना चाहिए? जीरो। ओहो, तो कोशिश करना कि कोरिलेशन क्या आ जाए, जीरो। कोरिलेशन आपको निकालना आता है, हालाँकि जीरो एग्जैक्टली नहीं है, एक रेंज तो देना पड़ेगा। और ये आ गया कोरिलेशन जीरो, एक रेंज आ जाएगा। वैसे हम पॉइंट टू फाइव और माइनस पॉइंट टू फाइव और पॉइंट टू फाइव ले लेते हैं, बाकी आप चेक कर लेना इसको। जीरो आना चाहिए। अगर कोरिलेशन जीरो के आसपास आया तो हम कहेंगे ठीक है जी, पर कोरिलेशन बिल्कुल ही नेगेटिव आया तो भी अनुमान लगा लोगे कि क्या होने वाला, पॉजिटिव आया तो भी अनुमान लगा लो। ठीक है जी, ठीक है सर, तो खत्म, बहुत हो गया, टाइम आपका खराब नहीं कर सकता, मेरे टाइम से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका टाइम है। कल हम बात करेंगे बिजनेस वैल्यूएशन की, शाम को ही होगा, नौ दस बजे लेक्चर, नौ दस बजे रात को, ठीक है, उससे पहले नहीं हो सकता भाई। ओके बाय, देख लेना यार बोर्ड वोर्ड, और सुनो अब इस पे मुझ पर इल्ज़ाम मत लगाना, जितना करवा सकता हूँ करवा दिया, बहुत ज़्यादा समझाने के लिए टाइम नहीं है। Okay bye, thank you. Suggested answer आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ पिछले पेपर का।